Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Kotak Mahindra bank की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। कंसोलिडेटेड और स्टैंडअलोन दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस नंबर करोड़ में है और इनकम की बात करें 27,907 करोड़ का, जबकि पिछले क्वार्टर में 24,083 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 20,766.5 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ है 20,690 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 17,807.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 14,629.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। यहाँ पे प्रोविजन 442 करोड़ का पे करना पड़ा, पिछले क्वार्टर में 662 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 148 करोड़ का प्रोविजन पे करना पड़ा। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में कम पे करना पड़ा, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 6775 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 5613.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 5988.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 5337 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 4264.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 4566 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करता हुआ नजर आ रहा है। तो गाइस कंपनी का यहाँ पे प्रॉफिट में भी और इनकम में दोनों में इंक्रीज किया है और ईपीएस है 26.65 रुपीज़ का, quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ग्रॉस एनपीए परसेंटेज 1.38% का, जो कि quarter on quarter year on year में डिक्रीज होता हुआ नजर आया है, लेकिन नेट एनपीए 0.36% का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एज it same है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट देखा जाए तो बहुत अच्छी रिजल्ट पेश किया, इनकम में भी इंक्रीज किया, प्रॉफिट इंक्रीज किया और कंपनी का एनपीए भी लगातार डाउन हो रही है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 94,273 करोड़ का और 23 में 68,142 करोड़ का। इनकम में तो इंक्रीज किया है, एक्सपेंसेस 68,438 करोड़ का और 23 में 48,056 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस इंक्रीज किया और नाइन, जो प्रोविजन है 1972 करोड़ का पे करना पड़ा, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 23,863.3 करोड़ का और 23 में 19,646 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ नजर आ रहा है। नेट प्रॉफिट 18,213 करोड़ का और 23 में 14,925 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। ईपीएस 91.45 रुपीज का 23 से बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हुआ है। तो गाइस कंपनी का जो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है बहुत स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। एनपीए डिक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है 15,285 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 14,096 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 12,007 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ है 9,823 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 92,529.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर 7,359.8 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है।
प्रोविजन 263.7 करोड़ का पे करना पड़ा। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत कम पे करना पड़ा, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 5197.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3987 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 4490.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है 4133 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3005 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 3495 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस 20.6 रुपीज का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी का रिजल्ट स्टैंडअलोन है या कंसोलिडेटेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। और अगर हम इसके शेयर की बात करेंगे तो कंपनी का जो शेयर है 1546.7 रुपीज़ पे कल क्लोज किया था और 1.8% का क्रैश करता हुआ नजर आया था। गाइस कंपनी का शेयर अगर देखा जाए बहुत बुरी तरह से क्रैश किया है, वन वीक में 3.8% का लॉस मिल चुका है और वन मंथ में 11% का लॉस है, वो थ्री मंथ में 15% का। गाइस कंपनी बहुत बुरी तरह से क्रैश करता हुआ नजर आ रही है। अगर हम देखेंगे कुछ टाइम पहले ही कंपनी के शेयर में बहुत ही बुरी तरह से क्रैश किया है और इसलिए गाइस अगर आप इसमें अगर देखा जाए तो ये कंपनी जो है ओवरऑल 52 वीक लो के आसपास कंपनी का शेयर जो है सभी ट्रेड कर रही है। तो गाइस जिस तरह का रिजल्ट पेश किया, अब चांसेस है कि कंपनी यहाँ से रिवर्स कर सकता है, यहाँ से बाउंस बैक कर सकती है। इसलिए गाइस अगर आप इसमें लॉस में तो एवरेज कर सकते हैं, आप इसको होल्ड कर सकते हैं, होल्ड कीजिए और एवरेज कर सकते हैं। अगर आप फ्रेश एंट्री चाहते हैं तो आप यहाँ से फ्रेश एंट्री आप ले सकते हैं, क्योंकि 52 वीक लो के आसपास ट्रेड करें तो यहाँ से गाइस चांसेस है कि अब ये बाउंस बैक हो सकता है। तो अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।